डिप्टी सीयम मनीश शिसोदिया की पतनी से मिलके सीयम भगवत मान और अर्विंद केजरिवाल अभी उनके घर से मिलके बाहर निकले हैं और अभी अभी प्रेस को अभी बताएंगे कि आगे की करवाई कैसे होगी या क्या कुछ कहना चाहते हैं आई यह सुनते हैं मनीश जी को आज एक पूरी तरह से फर्जी और जूटे केस में खसा के उनको गिरफ्तार किया गया है मनीश जी एक इमानदार देश भक्त और साहसी व्यक्ति हैं जो 24 घंटे देश की सेवा में लगे रहते हैं पूरा देश देख रहा है कि किस तरह से उन्होंने गरीबों के बच्चों को अच्छा भविश्य देने के लिए उन्हें अच्छी शिक्षा देना शुरू किया था पिछले 75 साल में शायद यह पहला शक्स है जिसने हर गरीब के घर में एक उमीद जताई थी रिक्षे वाला मजदूर किसान गरीब आदमी कि उसका बच्चा भी बढ़ा हो कि उसको अच्छा भविश्य मिल सकता है सरकारी स्कूलों का काया कल्प किया था एक शरीफ आदमी है मनीश उनको आज इन्होंने गिरफ्तार कर लिया तो हम देख रहे हैं किस तरह से पूरे देश के अंदर शरीफों को देश भक्तों को अच्छे लोगों को इमानदार लोगों को तो पकड़ पकड़ के जेल में ड को będzie वो इनके दोस्त हैं अनके खिलाव कोई अक्छन नी होता वो खुले हां गूम रहे हैं उनको नोटिस देने की भी हिम्मत नहीं है नोगों की क्योंकि वो इनके दोस्त हैं पूरा देख रहा है लोग देख रहे हैं और लोग इसका जवाब देंगे मैं और मान साब अभी उनकी वाइफ से मिलके आ रहे हैं उनकी वाइफ को काफी सीरियस बिमारी है मल्टिपल स्क्लेरोसिस जिसमें ब्रेन जो है वो धीरे धीरे ब्रेन का कंट्रोल बॉड़ी के ओपर खतम होता जाता है मनीश के जो बेटे हैं वो अभी बाहर पड़ रहे हैं तो उनके घर में अकेली हैं वो और मनीश जी उनका ख्याल रखा करते थे पर हमने उनको सांत्वना दिया कि चिंता करने की बात नहीं है आपके पती बहुत सासी हैं देश के लिए लड़ रहे हैं देश को पूरे देश को मनीश जी के उपर गर्व है और हम सब एक देश के एक करांतिकारी शिक्षा मंत्री के तौर पर जाने जाते और आपी के भाईचारे से एक पत्रकार होते हुए अपना सारा कैरियर छोड़ कर आमादी पार्टी के फाउंडर मेंबर मनीश सोधिया जी को आज इन्होंने एक जूटे केस में गरफ्तार किया है मैं कहूंगा जे मनीश से सोधिया की गरफ्तारी नहीं है लाखों बच्चों के भवेश्य की और उनकी उच्चे सिक्षा की अभवानना है क्योंकि सकूलों में अक्सर लिखा रहता है अगर आप छोटों के लिए सकूल बना दोगे तो बड़ों के लिए जेल बनाने नहीं पड़ेंगे लेकिन सकूल बनाने वाले को जेल भेजना ये सिर्फ बीजेपी का एजंडा ही हो सकता है वो नहीं चाते के देश शिक्षत हो वो नहीं चाते के देश के लोग युवा उच्चिस तरी है जो शिक्षा है वो देश में लें क्योंकि उनको पता है अगर वो पड़ गए वो सोचने लगेंगे सोचने लगेंगे तो जो हमारा नफरत का एजंडा है उसको समझने लगेंगे फिर हमें बोट कॉन डालेगा इसलिए आज जो मनीश सोधिया जी को सीब्याई ने गरफ्तार किया है जूटे केस में सक शब्दों में निंदा करते हैं हम और यह अकेला मनीश जी को नहीं पूरे देश में कोई भी देश के लिए बोलेगा कोई भी इनके खिलाफ तो अगर कोई किसी कॉमेडियन ने कोमेंट कर दिया था उसको भी पकड़ लिया था तो मतलब यह नहीं चाहते के हमारी मर्जी के बेना कुछ हो लोगतंतर में ऐसा संबब नहीं है हमारा देश यह गुलदस्ता है तरह तरह के फूल है हर फूल का अपना रंग है हर फूल के अपनी खुश्बू है लेकिन ऐसा करके बीजेपी जो है वो ड्राना चाहती है हमारी टीम को तोड़ना चाहती है कि यह इनकी टीम आमादी पाटी की बहुत अच्छी बन गई है य पूरे देश में जाते हैं और हमारे बारे में बोलते हैं अंदर किसको होना चाहिए था अंधर होना चाहिए था जो को में पेसा नंकर लेकिन वह खुले में घूम रहे हैं और जहांजोंदों कर रहे हैं मैं स्कूल खोलने वालोंको ओर दिल्ली का बजट 24,000 क्रोड से 162 पचात्र हज्वालों तक देखना वालों को क। देश की दिल्ली की तरक्की कराने वालों को कीए जेज में बेखेंगे तो ये बहुत कायरता पूरनक्दम में अमादी ही पार्टि ड़र्ने वाली है हमारी पार्टि एंटी कर्रॉप्शन मुंक्त से निकली है रामलीला ग्राउंड से लिए हम किसी और पार्टि से निकाले उए जा छोड कर आए उए वो बैसे पॉलिटुशनों की पार्टि नहीं है हम लोग अलग अलग फील्ड से आये हैं अर्विन केजरिवाल जी एक इंकम टेक्स कमिशिनर थे मनीश जी बहुत बड़े पतरकार थे मैं एक फेमस आर्टिस्ट था कोई वकील था कोई हम में से कोई टीचर था तो कोई शोशल वर्कर था तो आमाधी पार्टी में हर समाज का हर वर्ग है तो इसका जबरदस्त हम विरोध भी करेंगे लेकिन ड्रालें जितना इन्होंने ड्राना है बाज उतना ही उपर उड़ता है जितनी हवा उसके विरोध होता है